हेलो बच्चों क्यासे हैं आप उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे तो चलिए बच्चों आज का अध्याय शुरू करते हैं अध्याय का नाम है मित्रों का मित्र कर्ण है तो बच्चों प्रस्तुत पाठ में मित्रता का अनूठा उधारन क्रस्तुत कि गया है कण के माध्यं से इसम snail बताया गया है कि मित्र धर्म सबसे बड़ा धर्म है चाए स्वर्ग पढ़ ही क्यों ना मिल जाए लेकिन मित्रता को भूलना नहीं चाहिए विप्रीज से विप्रीज स्थिती में भी मित्र धर्म निभाना चाहिए तो आईए अपने इस अध्यायकी शुरुवात करते हैं तो यूँ शुरुवात होती है सध्यायकी कि दुर्योधन की सबा से शांती दूत श्री कृष्ण निराश विशुद्ध और प्रोध ह दोकर निकले अभी कुछी दूर उनका रत बड़ा था कि सामने से इधर ही आते हुए कंड पर उनकी नजर पड़ी सहसा यानि कि अच्छानक से सहसा उनका भाव बदल गया उन्होंने सोचा काश कंड दुर्योधन का साथ छोड़कर पांडव पक्ष्मिया मिले तो कितना अ मुश्कराए और हात पकड़कर उसे प्रेम पूर्वक रत पर बिठा लिया प्रेम पूर्वक यानि कि प्रेम के साथ प्रेम के साथ अपने रत पर बिठा लिया रत चला कुशल मंगल का आदान प्रदान हुआ रथा एक दूसरे से कुशल मंगल पूछा गया क्रिश्न ने बड़े ही नाट की अंदास से भाव पूर्ण स्वर में कहा कन क्या यह विनाशकारी युद्ध होकर ही रहेगा क्या इसे किसी भी रूप में नहीं टाला जा सकेगा मैंने कितना प्रियत्न किया पर क्या हुआ दुर्योधन ने मेरे किसी आग्रे अनुरूत को नहीं माना कुछ रुकर उन्होंने कन की और ध्यान से देखा और फिर कहा आज कदाचित वह अवसर आ गया है कन जब मैं भेद प्रकट कर दूं जो बहुत दिनों से मेरे हृद्य को सालता रहा है वीरवर कन तुम नहीं जानते कि जिन पार्थ भीम आदि को तुम अपना सबसे बड़ा शत्र तुमानकर दिन रात उनके विनाश चिंतन में रहते हो वैं तुमारे अनुज है अनुज यानिकी छोटे भाई हैं कौन है वो तुमारे अनुज है ये श्री कृष्ण ने कन से कहा सहोधर है भाग्य की लिल्ला कितनी विचित्र है कन तुम पांडू के जेष्ट पुत्र हो जेष्ट यानिकी सबसे बड़े पुत्र तुम हो पांडू के विधाता ने तुमें अदुत्य बल बुद्धी पुरुशार्त और पराकरम दिया है तुमें संसार परमदानी निसायों और वन्चितों का रक्षक महात्मा कन कहता है तुम परश्राम के परमशिश्य उद्भ जैसा नर्रत्न आज दुर्योजन जैसे कुबुद्धी ग्रस्त के सात्र मित्रभाव से जुड़ा है क्या इसे दुर्भग्य ना मने कि पार्थ और कंड जैसे धनुर्दर सहोदर आज एक दूसरे के रक्त के प्यासे हैं नहीं कंड मत होने दो ऐसा यह अनर्थ है अधर्म ह अनैतिक है खुरूरता है क्या करती कुंती अवश नहसाय युवती मा ने कलेजे पर पत्थर रखकर लोक भय लोक भय यानि की लोगों का भय लोक भय से अपने हृदे के टुकडे को किन परिस्तितियों में जल तरंगों को सौंप दिया यह कौन समझना चाहेगा कदाचित कुंती के तुम्हारे और पांड़ों के भाग्ये में यही लिखा था कुछ रुक कर कृष्ण ने फिर कहा इस युद को रोक दो करन इस भीश काल भुजाओं की छाया मैं विश्वास दिलाता हूं कन मिरे साथ चलो तुम्हारा पुन्ये अभिशेक किया जाएगा पांड़ों के कंट से जब तुम्हारा जेगान गुझेगा तो धर्ती अभै हो जाएगी तुम्हारे दाएं बाएं पार्त भीम से अंगरक्षक होंगे अंगरक्षक यानि कि तुम्हारे रक्षा करने वाले हैं यह युद का आतंग शरद के बादलों की तरह देखते देखते विलीन हो जाएगा विलीन का अर्थ है गायब हो जाएगा अर्थात यह युद चल जाएगा श्री कृष्णे का कि अगर तुम पांड़ों के साथ आ इस मात्र भूमी का रूप बदल जाएगा सारा संसार तुम्हारी जै जैकार करेगा करने सब कुछ सुना फीकी हसी के साथ उसने कहा हे केशव मैं कृतग हुआ आपका मुझ पर इतना सने है जानकर मैं अभी भीूर्थ हूँ मैं अपनी इस रहसे में जन्म कथा को जानकर स् विस्मित हूँ विस्मुत मुझ यानि की आश्चैने मैं पढ़ गया हूँ अर्थात मेरे जन्म की कथा जो आपने मुझे बताई है उसको सुनकर मैं आ आश्चैने में हूँ किन्टू है मधुसूदन इस सारी कथा को सुनकर जब मैं आपके प्रस्ताव पर विचार करता कि मेरे प्रती विधाता ही जन्म से टूर रहा है मुझे आरम से ही भाग्ये ने चला है किन्तों मैं उससे निरंतर संगर्ष करता रहा हूं मैं उसके विरोध अपने पराकरम को लेकर खड़ा हो गया पगपग कर पर मुझे गलानी लाशना और अपमान भोगना पड़ा सूत-पुत्र कहकर मेरा तिरसकार किया गया तिरसकार यानी मेरा अपमान किया गया क्या किया गया मेरा तिरसकार किया गया ये कांड ने कहा उस समय ना मा का कलेजा पसीजा और ना विधाता को ही तरसाया उस समय जो रिदे भावना से भरकर मुझे गले लगाने के लिए आगे कहकर मुझे अपने बराबर स्थान दिया और जिसने मेरे सिर पर मुकुट धर कर मुझे राज पुत्रों के बीच आदर दिया उस मेरे परम बंधु का साथ छोड़ देने के लिए आप मुझे कहते नहीं कृष्ण नहीं यह मुझे से नहीं हो पाएगा जिस व्रिक्ष की छाया मुझे मिली मैं उसी को काड़ दूं केवल इसलिए कि लोग मुझे पांडव कहें मेरा कुंती पुत्र कहकर सम्मान करें मुझे राज सिहासन प्राप्त हो और मैं धर्म राज का अगरज कहला हूँ नहीं केशव नहीं चाहिए मुझे यह मान सम्मान यह ताज सिहासन यह धन एशरे मैं इसके लिए नहीं बनाऊँ मैं अपनी ही दृष्टी में अपने को कलंकित नहीं करूँगा मैं अपनी ही गलानी से हर पल मर मर कर जीना नहीं चाहता हे केशव जो भी आप मुझे देंगे वैं सब मैं कुरूराज दुर्योधन को दे दूँगा उस बंदू के लिए मेरे पास कुछ भी अदे नहीं है यदि मुझे आप इंद्रप्रस भी दे दें तो उसे भी मैं दुर्योधन के चड़नों में अर्पित कर दूँगा हे क्रिश्न मित्रता से बढ़कर इस संसार में कुछ भी शीतल, मधूर और सुक दायक नहीं है उसका मुल्य किसी भौतिक संबदा और मान संमान से नहीं आप जा सकता परम विसमे से क्रिश्न उसे देख रहे थे और क्रिश्न को प्रणाम करते हुए राधा पुत्र कन रत से उतर रहे थे पिश ने सोच रहे थे कि ऐसा व्यक्ति है ये कंड क्या ऐसा चरत्र संभव है ओह मित्र हो तो ऐसा अर्थात मित्रता की मिसाल या ता सुदामा और श्रीकृष्ण में दी जाती है या दुरियोदन या कांड के बीच दी जाती है कांड जो सब कुछ जानते थे एक अच्छा ज पिरोद उन्होंने युद्य लड़ा केवल और केवल अपने मित्र दुर्योधन की खाते ऐसे थे कंड जिनके बारे में आपने इस पार्थ में पड़ा तो बच्चों हमें भी ऐसी मित्रता की मिसाल देनी चाहिए ऐसे मित्र बनाएं और ऐसे मित्र बनें कि सद्यों तक ये